Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, जो भी स्टूडेंट को इग्नू की तरफ से प्रमोशन ऑफर किया गया था उनके लिए बहुत अच्छा खबर है, क्योंकि इग्नू ने फाइनली प्रमोशन का मार्क्स Grade Card में ऐड कर दिया है। जी हाँ, काफी दिनों से स्टूडेंट इंतजार कर रहे थे कि प्रमोशन का मार्क्स Grade Card में कब ऐड किया जाएगा, तो वो अब Grade Card में ऐड कर दिया गया है। आप लोग अपना अपना Grade Card चेक कर सकते हो ना। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि कौन कौन से स्टूडेंट का प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया, कौन कौन से प्रोग्राम का प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया है, मार्क्स कैसे कैलकुलेट किया गया, हर एक एक चीज के बारे में आप लोग को डिटेल में जानकारी मिलेगी। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हर एक एक इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलता रहे। ना देखो, अब इससे पहले आप लोग को पता होगा कि इग्नू ने दो बैच के स्टूडेंट को प्रमोशन ऑफर किया है, जुलाई 2019 बैच और जुलाई 2020 बैच। ना जुलाई 2020 बैच के स्टूडेंट तो अभी फर्स्ट टाइम जून 2022 में एग्जाम दे रहे हैं, तो जब वो लोग अपना प्रमोशन का Criteria फुलफिल कर लेंगे तब उनका मार्क्स ऐड किया जाएगा। प्रमोशन का Criteria क्या है, आप लोग को फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया है तो सेकंड ईयर के सारे पेपर क्लियर करने होंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर का प्रमोशन का मार्क्स ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जुलाई 2020 बैच के जितने भी स्टूडेंट है वो तो अभी Criteria फुलफिल करेंगे, लेकिन जुलाई 2019 बैच के जितने भी स्टूडेंट है, खासकर बीएजी, बीकॉमजी और बीएससीजी के स्टूडेंट, जिन्होंने इस बार I mean दिसंबर 2021 का एग्जाम जो 4 मार्च से 11 अप्रैल के बीच में कंडक्ट करवाया गया, उसमें अपना प्रमोशन का Criteria फुलफिल कर दिया है और सभी पेपर को क्लियर कर लिया है, उनका मार्क्स, प्रमोशन का मार्क्स Grade Card में ऐड कर दिया गया है। तो एग्जांपल के तौर पे देख लो, जैसे कि I mean Criteria क्या था, Criteria को याद रखना, जितने भी बीएजी, बीकॉमजी, बीएससीजी के स्टूडेंट थे उनका Criteria ये था कि आपको फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर दिया जा रहा है और आपको सेकंड ईयर के सारे पेपर क्लियर करने होंगे और उसी के बेसिस पे फर्स्ट ईयर का मार्क्स ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था और उनको सेकंड ईयर के सारे पेपर क्लियर करने थे। तो जो भी स्टूडेंट ने अपना Criteria फुलफिल कर दिया है उन्हीं का मार्क्स ऐड किया गया है। अगर किसी ने एक भी पेपर अभी क्लियर नहीं किया, I mean मान लो 8 पेपर है सेकेंड ईयर का, उसमें से 7 पेपर क्लियर कर लिया, एक पेपर बाकी रह गया, तो भी उनका प्रमोशन का मार्क्स ऐड नहीं किया गया। प्रमोशन का मार्क्स तभी ऐड किया जाएगा जब आप पूरा का पूरा पेपर क्लियर कर लोगे सेकेंड ईयर का, ठीक है। फर्स्ट ईयर में प्रमोशन दिया गया तो सेकेंड ईयर का सारा पेपर क्लियर करना होगा, सेकेंड ईयर में दिया गया तो फर्स्ट ईयर का सारा पेपर क्लियर करना होगा, ठीक है। बाकी बीसीए के जितने भी स्टूडेंट हैं या एमसीए के जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका भी सेमेस्टर साइकिल है तो उनका भी Criteria दिया गया था कि अगर आपको I mean second semester में प्रमोशन दिया गया है तो आपको फर्स्ट सेमेस्टर के बेसिस पर ऐड किया जाएगा, तो उस हिसाब से आपको सारा पेपर क्लियर करना होगा, ठीक है। तो जो जो स्टूडेंट ने ये सारा Criteria को फुलफिल कर दिया है उनका मार्क्स Grade Card में ऐड कर दिया गया। इवन बीएसजी, बीकॉमजी, बीएससीजी के स्टूडेंट का मार्क्स ऐड कर दिया गया, यहाँ पे आप लोग देख लो। साथ ही साथ मास्टर डिग्री के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने Criteria फुलफिल किया उनका भी मार्क्स यहाँ पे Grade Card में ऐड कर दिया गया। तो आप लोग Grade Card चेक कर लेना, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पे आ, किस तरीके से मार्क्स कैलकुलेट किया गया ना। आप लोग को ये तो बेहतर पता होगा कि जो प्रमोशन का मार्क्स होता है वो एवरेज कैलकुलेट किया जाता है एंड सभी पेपर में सेम मार्क्स ऐड किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि प्रमोशन का जितना भी मार्क्स सब में सेम मार्क्स ऐड किया गया, 65, 65, 65, 65, 65, 65। जो जो आई मीन पेपर के पास में यहाँ पे रेड कलर का डॉट दिया है मैंने, वो है uh, जो पेपर उन्होंने क्लियर किया है, और जो जो पेपर में रेड कलर का दाग नहीं है दैट मीन्स कि उसमें प्रमोशन दिया गया है, उसमें सेम मार्क्स ऐड किया गया, ठीक है, ताकि आप लोग को मैं सही से दिखा पाऊँ। नाउ अब आप लोग देखो कि मार्क्स कैसे कैलकुलेट किए गए, ठीक है ना, बीएसजी के स्टूडेंट के लिए, बीएसजी बीकॉम जी और बीएससी के स्टूडेंट के लिए, क्योंकि बाकी अदर जितने भी प्रोग्राम है उनके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, चाहे वो बीसीए एमसीए के स्टूडेंट हो, सेमेस्टर साइकिल के स्टूडेंट हो, बीए बीकॉम बीएससी के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट हो, या फिर मास्टर डिग्री के स्टूडेंट हो, सबके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। और जो भी अदर प्रोग्राम के स्टूडेंट है वो भी इन सभी वीडियो को देख सकते हैं। सभी का सेपरेट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कार्ड में भी आप लोग को वीडियो का लिंक मिल जाएगा। अभी के लिए फिलहाल हम लोग देख लेते हैं कि बीएजी बीकॉम जी बीएससी जी के स्टूडेंट का मार्क्स किस तरीके से कैलकुलेट किया गया, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम लोग एक प्लेटफॉर्म के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Relevel बाय अनअकैडमी। अभी के टाइम पे ज्यादातर स्टूडेंट का माइंड सेटअप यही रहता है कि बस हमें एक गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, हमारा लाइफ सिक्योर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि गवर्नमेंट जॉब के अलावा भी बहुत सारे ऐसे फील्ड हैं जहां पे आपका लाइफ सिक्योर हो सकता है, तो आपको थोड़ा सा इंपॉसिबल लगेगा, लेकिन यही इंपॉसिबल थिंग को पॉसिबल करने में मदद करता है Relevel बाय अनअकैडमी, क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ एक टेस्ट पास करना होता है और आपको आपकी ड्रीम कंपनी में जॉब मिल सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर शुभम सागर, जिन्होंने पहले इंजीनियरिंग किया, फिर यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे, उसमें उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। उसके बाद से उन्होंने अपना खुद का मैगजीन पब्लिश किया और इन सभी के दौरान उनको प्रोडक्ट मैनेजमेंट एंड प्लानिंग में काफी इंटरेस्ट आया। उन्होंने Relevel पे associate product management test pass किया and right now he is a product manager as at Logicaid. इसीलिए उनका होर्डिंग उनके पेरेंट्स के साथ उनके शहर में लगा हुआ है और बाकी अदर जितने भी पर्सन ने Relevel का टेस्ट पास किया उनके भी होर्डिंग उनके शहर में उनके पेरेंट्स के साथ लगे हुए हैं। So you could be the next one. साथ ही साथ Relevel टेस्ट में जो भी टॉप स्कोरर होते हैं उनको आईफोन, मैकबुक और आई वॉचेस भी दिए जाते हैं। 60 करोड़ से ज्यादा तक का जॉब डिलीवर किया गया है, 300 से ज्यादा जॉब ऑफर दिए गए हैं। तो देर किस बात की, अभी रजिस्टर करें, साइन अप करें, स्लॉट बुक करें। हर एक एक चीज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो देखो ये जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट है, ठीक है, इनको फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया। फर्स्ट ईयर में कितने पेपर है? टोटल 8 पेपर है, ठीक है। नाउ उनको आ, सारा पेपर क्लियर करना था सेकेंड ईयर का, यानी इसी के बेसिस पे फर्स्ट ईयर में मार्क्स ऐड होने हैं। तो फर्स्ट फर्स्ट ईयर की ये सारे पेपर में सेम मार्क्स ऐड होंगे और उसका एवरेज कैलकुलेट होगा सेकंड ईयर के बेसिस पे। तो सेकंड ईयर में कौन कौन सा पेपर है? BPSC 133, BEJL 138, BNS 184, total ये 8 पेपर है। तो यहाँ पे देखो BPSC 133, BPSC BPSC 133, उसमें आया कितना 60। तो हम लोग एक एक करके सभी पेपर को कैलकुलेट करते हैं। <clears throat> यहाँ पे देख लो मैंने कैलकुलेटर ऑन किया। अब देखो जो जो डॉट जिसमें रेड कलर का डॉट है उसको मैं प्लस करता हूँ, 74 प्लस 57 प्लस 56 प्लस 60 प्लस 67 प्लस 72 प्लस 60 प्लस 71, ठीक है। तो हुआ 517। टोटल 8 पेपर थे। तो यहाँ पे देखो टोटल 8 पेपर थे, ये आठों पेपर का मार्क्स हमने ऐड कर दिया, कितना हुआ 517। इसको 8 से डिवाइड कर देना है क्योंकि 8 पेपर था, ठीक है, बस सिंपली 8 से डिवाइड करना है। कितना हुआ 64.62। नाउ अब आप लोग को पता होगा कि आ, इग्नू में जो पॉइंट का कैलकुलेशन है वो इस तरीके से है कि अगर पॉइंट के बाद यहाँ पे 5 रहे या उससे ज़्यादा रहे तो हम इसमें एक ऐड कर देते हैं, ठीक है। अगर मान लो, अ, 64.23 रहता तो सभी में 64 ऐड होता, लेकिन क्योंकि यहाँ पे 64.62 है तो इग्नू के रूल के हिसाब से ये 0.5 से ज़्यादा है तो इसको ऐड कर देंगे इसमें, यानी कि ये हो जाएगा 65 ओवरऑल। तो इसलिए देखो प्रमोशन के जितने भी पेपर हैं उन सब में मार्क्स ऐड किया गया 65, 65, 65, फिर 65, 65, 65, 65, 65। टोटल कितने थे फर्स्ट ईयर में? 8 पेपर थे। यहाँ पे देख लो, आ, मिला लो, B G I one eighty two, देखो यहाँ पे B E G I one eighty two, ठीक है, B E G L A one three six, B E G L A one three six, ठीक है। तो सभी में फर्स्ट ईयर के पेपर में 65, 65, 65 ऐड कर दिया गया। बात समझ में आया? तो इसी तरीके से जो भी स्टूडेंट ने पूरा पेपर क्लियर कर लिया है तभी उनका प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया है। ओके, now master D के स्टूडेंट का भी देख लेते हैं। हालांकि मैंने पहले भी बताया था, लेकिन आ, ये स्टूडेंट ने इसी सेशन में कंप्लीट किया, ठीक है। तो मैं बता दे रहा हूँ आप लोग को, आ, जैसे देखो मास्टर डी के ये स्टूडेंट है जुलाई 2019 बैच के, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर में उनको प्रमोशन ऑफर किया गया, यानी कि I B O zero one, zero two, zero three, zero four, zero five, zero six, ठीक है। सेकंड ईयर का उनको सारा पेपर क्लियर करना था, एम सी जीरो वन से लेके एम सी जीरो सेवन तक, zero three, zero four, zero five, zero six, zero seven, ठीक है। तो इसमें सिंपल सा चीज़ है कि आपको सारा पेपर को प्लस करना, सिर्फ थ्योरी का पेपर, असाइनमेंट को I mean count नहीं करना। हालांकि पहले इग्नू में क्या है ना कि हमेशा चेंज होते रहता है, ठीक है। वो लोग नोटिफिकेशन में कुछ बोलते हैं, फिर बाद में पता चलता है कि अरे ये तो पॉसिबल नहीं है। अब आप लोग सोचोगे एक मरतबा, मतलब सोच ही सकता है कोई भी स्टूडेंट कि जब यहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था तो यहाँ पे बोला गया था कि जो मार्क्स कैलकुलेट होगा वो असाइनमेंट और थ्योरी दोनों को मिला के कैलकुलेट होगा, ठीक है। यहाँ पे तो लिखा हुआ था कि जो डिक्लेरेशन होगा रिजल्ट वो किसके बेसिस पे होगा, assignment marks of first year course and average of term and exam marks of the second year course. लेकिन असाइनमेंट को अब इन्होंने हटा दिया, सिर्फ थ्योरी के ऊपर ही कैलकुलेट किया। इससे पहले भी जितने भी स्टूडेंट का प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया वो सारा थ्योरी के ऊपर कैलकुलेट किया गया। उसका वजह क्या है, क्योंकि असाइनमेंट के मार्क्स तो ये लोग टाइम पे अपडेट ही नहीं करते हैं। असाइनमेंट के मार्क्स अपडेट होने में एक एक साल, डेढ़ डेढ़ साल लग जाता है, तो फिर स्टूडेंट का प्रमोशन का मार्क्स ऐड होता ही नहीं और उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता। इसलिए बाद में डिसीजन लिया गया कि चलो सिर्फ थ्योरी के ऊपर ही हम लोग आई मीन कैलकुलेट करेंगे प्रमोशन का मार्क्स, भले असाइनमेंट का मार्क्स नहीं भी अपडेट हो, अगर थ्योरी का पेपर सारा क्लियर हो तो फिर उसको ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से कैलकुलेटर ऑन कर लेते हैं और यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। जैसे देखो सेकेंड ईयर के कौन कौन से पेपर है, यह रेड कलर का दाग है जिसमें प्रमोशन नहीं दिया गया, तो उसमें कितने मार्क्स आए हैं, sixty plus sixty five plus fifty seven plus forty seven plus forty plus forty, ठीक है।
टोटल कितना हुआ? 309। कितने पेपर थे? 1 2 3 4 5 6, ठीक है, जिसको 6 से डिवाइड करेंगे बस तो हो गया 51.5, ठीक है। तो जैसे मैंने क्या बोला, यहाँ पे 5 या उससे ज्यादा रहे तो उसको ओवरऑल कंसीडर किया जाता है। तो 51.5 था तो ये हो जाएगा 52, अगर 51.2 रहता तो ये रहता 51, लेकिन 5 है इसलिए हो गया 52। इसलिए देखो यहाँ पे प्रमोशन के जितने भी पेपर हैं I B zero one, zero two, zero three, zero four, zero five, zero six, सब में 52, 52, 52, 52 मार्क्स ऐड कर दिया गया, ठीक है। समझ में आ गया बात। उसी तरीके से एक और स्टूडेंट का मैं दिखा दे रहा हूँ, ये तो मैंने, अ, ये मैंने पहले दिखा था ना 65, 65। उसके अलावा एक और बीएजी के स्टूडेंट है, देखो इनका भी, अ, जो जो पेपर में प्रमोशन ऑफर किया गया था उसमें सेम मार्क्स है 55, 55। इसको भी मैं कैलकुलेट करके आप लोग को एक मतलब दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग को डाउट ना रहे, ठीक है। ओके, तो ये कितना है 63 plus 48 plus 62 plus 65 plus 41 plus 68 plus 41 plus 52, ठीक है, हो गया 440। कितने पेपर थे? 8 पेपर थे, 8 से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा 55, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट 55 आया, तो देखो सब में 55, 55, 55 ये सभी ऐड कर दिए गए। बात समझ में आ गया ना कि प्रमोशन का मार्क्स किस तरीके से ऐड किया गया ना। जो भी, अ, प्रैक्टिकल वाले पेपर हैं, अभी तक तो वैसे कोई स्टूडेंट का मैंने देखा नहीं है जिन्होंने पूरा Criteria को फुलफिल कर दिया है, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल में प्रमोशन ऑफर नहीं किया गया, इतना याद रखना, सिर्फ थ्योरी के बेसिस पे ही कैलकुलेट होगा। अगर मान लो कोई स्टूडेंट ने थ्योरी सारा कंप्लीट कर लिया और प्रैक्टिकल बाकी बचा हुआ है, तो उनका थ्योरी के बेसिस पे प्रमोशन का मार्क्स ऐड हो जाएगा, भले प्रैक्टिकल नहीं भी हुआ है तब भी, क्योंकि प्रैक्टिकल का इससे कोई लेना देना नहीं है प्रमोशन से। ना ही प्रैक्टिकल में प्रमोशन दिया गया है प्रैक्टिकल वाले पेपर में, और ना ही प्रैक्टिकल के मार्क्स कंसीडर किए जाते हैं प्रमोशन का एवरेज निकालने में, ठीक है ना। तो जो भी स्टूडेंट है B S G, B com G, B S C G से बिलोंग करते हैं, या जो भी स्टूडेंट ने इस सेशन में अभी, अ, जो मार्च में एग्जाम कंडक्ट करवाया गया दिसंबर 2021 सेशन का, उसमें अगर अपना सारा Criteria फुलफिल कर दिया है तो वो लोग अपना प्रमोशन का मार्क्स चेक कर सकते हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, I mean Grade Card का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, यहाँ पे बस आपको आना है और यहाँ से जो भी, अ, प्रोग्राम से आप बिलोंग करते हो, अगर B S G, B com G, B S C G वाले स्टूडेंट हो, सी बी सी एस यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे अपना, अ, प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे, इनरोलमेंट आउटपुट करेंगे, सबमिट करेंगे, तो इस तरीके से Grade Card ओपन हो जाएगा। और बाकी अदर जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक Criteria को फुलफिल नहीं किया है, तो जून 2022 का जो एग्जाम होने वाला है इसमें Criteria को फुलफिल कर दो। जैसे ही आप लोग ये Criteria को फुलफिल कर दोगे उसके बाद से आपका प्रमोशन का मार्क्स ऐड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मेक श्योर अभी जो जून 2022 का एग्जाम होने वाला है इसमें जो प्रमोशन का Criteria है उसको फुलफिल कर देना। अगर एक भी पेपर रह गया तो भी आपका प्रमोशन का मार्क्स ऐड नहीं किया जाएगा। तो इस चीज को आप लोग याद रखना कि प्रमोशन का मार्क्स तभी ऐड होगा जब सभी के सभी पेपर, यानी कि सेकेंड ईयर, अ, फर्स्ट ईयर में प्रमोशन दिया गया तो सेकेंड ईयर के सभी पेपर कंप्लीट हो जाना चाहिए, उसके बाद होगा, क्योंकि यहाँ पे एवरेज कैलकुलेट होता है, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज कि अगर मान लो बाई चांस आपने कोई भी प्रमोशन वाले पेपर का एग्जाम दे दिया तो फिर आपका प्रमोशन छिना जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एवरेज कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो, अ, ये चीज पहले भी बोल दिया गया था IGNOU की तरफ से कि जो प्रमोशन का स्कीम है वो सभी पेपर के लिए है, पार्शियल एग्जेम्पशन एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। प्रमोशन का अगर आप लोग नोटिस देखोगे तो वहां पे क्लियरली बोल दिया गया the exemption scheme is applicable for all the courses of first year, no partial exemption is admissible. तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप कुछ पेपर में अपेयर हो गए और बाकी सोचोगे कि चलो वो पेपर में प्रमोशन दे दिया जाए, तो ऐसा नहीं होगा। अगर प्रमोशन चाहिए, प्रमोशन का मार्क्स इस तरीके से ऐड होगा, आप एलिजिबल हो तो जितने पेपर में आपको प्रमोशन दिया गया उसमें से एक भी पेपर में अपेयर नहीं होना है, बस जिसमें प्रमोशन नहीं दिया गया उसके सारे पेपर को क्लियर करना है, उसके बाद से प्रमोशन का मार्क्स ऐड हो जाएगा। तो सबको समझ में आ गया कि किस तरीके से प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया है, कैसे कैसे कैलकुलेट किया गया, कौन कौन से प्रोग्राम का प्रमोशन का मार्क्स ऐड किया गया है, हर एक एक चीज़ मैंने इस वीडियो में डिटेल में बता दिया। मुझे उम्मीद है कि ये सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को यूजफुल लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और लास्ट में मैं ये भी बोल दूं कि जो भी अदर प्रोग्राम के स्टूडेंट है वो ये सभी वीडियो को देख लेंगे तो उनको समझ में आ जाएगा कि उनका।